हम वहाँ ही गुसा करते हैं, जहां में गुसा करना अलाउड होता है, जिसके सामने नहीं अलाउड होता है, हम गुसा नहीं करते हैं, लेकिन करते करते सारा दिन हमारा कितना नुकसान कितना हो रहा है, ज्यादा नुकसान किसका होता है, जो डांटता है या जो डांट खाता है very good, वो भी बता है कोई ऐसी बात ही नहीं है जो नहीं पता है, लेकिन फिर भी बाहर जाके काम करवाने के लिए डांट देते हैं हर आस्पिटल में executive health check-up होता है worker health check-up नहीं होता तो कौन से work का check-up हो रहा है कौन से work का check-up हो रहा है कौन से work को diabetes, cholesterol, BP ज्यादा है जो डांटता है, मतलब जो काम करवाता है जो काम कर रहा है उसको नहीं हो रहा जो काम करवाता है और गुसा यूज करके काम करवाता है एक चीज को हटा लो आपकी organization की productivity बढ़ जाएगी most important the energy field of the office should change office में enter भी करना हो तो वहीं लिख दो you are entering a no anger zone मतलब जो client आए जो कोई भी आए बाहर वाला उसको भी allowed नहीं है मंदिर कैसे बनते आए मंदिर कैसे बनते आए मंदिर में जाके क्यों लोगों को अच्छा लगता है क्योंकि वहां के energy field अब सोचो अगर आठ गंटे मंदिर में बैठके काम करना हो तो emotional health हो अपने आप अच्छी हो जाएगे तो फिर office को क्या बना देंगे दो चीज़ें offices से हट जाने चाहिए एक anger and दूसरा gossip energy depleters जो हैं बहुत बड़े और जो visible है देखो एक जैसे insecurity है यह तो अंदर है जो दो चीज़ें बाहर दिखती हैं behavior में इसको band कर दो कि this is a no anger zone this is a no gossip zone एक दूसरे को जाकर तीसरे की बात करता है जो सुना रहा है उसकी energy घटती है जो सुन रहा है उसकी energy घटती है दोनों मिलकर जिसके बारे में बात कर रहे हैं की energy घटती है और पूरे office के अंदर वो vibration radiate कर जाती है तो सबसे पहले हम किसी और की कमजोरी किसी को न आ जाके सुनाएं कोई हमें सुनाने आए office में भी अगर कोई किसी के बारे में professionally भी कुछ सुनाने आए तो बोलो दोनों इकठे आना तब बात करते हैं एक के साथ बात करना is a waste of time waste of energy दो office में क्या आप सिरफ husband wife के साथ अलग-अलग बात कर लो आप parent child के साथ अलग-अलग बात कर लो आपको दोनों एकदम right लगेंगे लेकिन दोनों को इकठे बात करने के लिए बोलो ताके दोनों एक दूसरे का नजरिया समझें और अपने आप ठीक कर लें अपनी बात को लेकिन अगर हम एक का सुनेंगे again दो लोगों को बोल दो अलग-अलग आके इसको describe करें तो दोनों का description दोनों का description एक तम अलग होगा तो नो gossip and no anger कर सकते हैं? इतना सोचना पड़ता है इसके लिए यह तो बहुत इजी है बहुत इजी है energy depleters को हटाना है न कि what is pulling down my energy field anger में irritation, turbulence यह सब आगया वो ही बात करो discipline करो लेकिन सब्यदा के साथ सम्मान के साथ dignity के साथ उससे सामने वाले का जो benefit होगा वो तो होगा लेकिन सबसे पहले किसका benefit होगा? offices में तो सामने वाले को असर होना आप बंद हो चुका है जो लोग जादा करते हैं सामने वाले को तो आदत पढ़ जाती है लेकिन सामने वाला बच जाएगा चो कर रहा है वो नहीं बच सकता because we are creating that anger we are creating that energy so करने वाला नहीं बचेगा सामने वाला has a choice कुछ लोग डांट खा लेते हैं फिर जाते हैं चाई पीते हैं चाड लोगों के साथ बैठते हैं कहते हैं आज भी उन्होंने शोर मचा दिया कहते हैं छोर नहीं तो रोज ही मचाते हैं क्या करना है हसते हैं उनके बारे में चाड लाइन बोलते हैं आप आजाते हैं, तो उसके बाद नहीं असर पड़ेगा उसका, तो उससे क्या होता है, जो लीडर है, उसके शब्दों की वाल्यू खतम होने लगती है, एक पेरेंट भी अगर रोज डान रहे है, क्रिटिसाइज कर रहे है, बच्चों के उपर उसका प्रभाव खतम हो जाता है, क्योंकि शब्दों की वाल्यू खतम हो गए, क्योंकि शब्दों का अब सामने वाले के उपर असर होना, तो अब हो गया, है, तो अपनी पावर को संभाल के रखना है, हर रोज सुबह, पहला एक घड़ा, अपने लिए इस टाइम होना चाहिए, सुबह उठकर फोन सबसे पहले कौन देखता है, energy depleter, energy depleter, सबसे चीज इंपोर्टन जो हमें as a professional करनी है, कि फोन का सही यूज, फोन का सही यूज, जब हम आरे पास फोन नहीं थे, तो जब हम घर पाउंच जाते थे, तो हम घर पे उते थे, अब जब हम घर पाउंच जाते हैं, तो भी हम, तो भी हम office में, it's not that not to use the phone, but don't use the phone for office work, because with messages, with emails, with phone calls, if your mind is constantly at work, तो ये mind rest कब करेगा, आज इंडिया में depression rate इतना high क्यों है, इंडिया number one है इसल, पुरे विश्व में, ये high इसलिए है, क्योंके हमारे मन थके हुए है, we are tired minds, tired mind means battery, तो एक cut-off time अपने लिए शाम को रखे, अगर आप organization के अंदर वो नियम बना ले, तो organization के अंदर एक cut-off time होना चाहिए, कि let's say, सुबह से शाम काम करते हैं लोग, तो फिर 8 o'clock, suppose 8 o'clock, so 8 o'clock is a cut-off time, कि 8 o'clock के बाद, कोई office communication एक दूसरे से नहीं करेगा, unless it's a crisis, and crisis वात कम होते हैं, लेकिन जिनके पास time नहीं होता, उनके लिए रोज ही crisis होते हैं, urgent है, urgent, जल्दी कोरो, urgent है, no, it is for your good, that you allow people to rest at home, because rested minds will work better tomorrow, tired minds will not work well tomorrow, the reason why we are short of time is because the mind is tired, थके हुए मन को चला रहें, चला रहें, चला रहें, काम कर रहें, कर सकते हैं, cut-off time? कितनी देर cut-off होना चाहिए किसी का, office से? 12 hours, very good, तो इसका मतलब शाम के 8 से सुबह के 8? शाम के 8 से सुबह के 8? Yes, no office phone call, no office messages, no office emails.